हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव testbook supercoaching पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहाँ पर करने जा रहे हैं डेली करंट अफेयर पे वार, जहां पर हम लोग करेंगे वो सारे न्यूज को कवर जो कि आपके एसएससी, रेलवे, डिफेंस या फिर किसी भी स्टेट एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। लेकिन कहते हैं ना दोस्तों, करेंगे एक नए दिन की शुरुआत एक नए जोश के साथ, जहां पर हम लोग करेंगे स्टैटिक जीके के सवाल विथ दोस्तों करंट अफेयर के सवाल। और स्टार्ट करने से पहले सभी लोगों को भर भर के गुड मॉर्निंग, और जल्दी जल्दी से सभी लोग क्या करेंगे, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देंगे सो that कि वो भी यहाँ पे जुड़ सके जो लोग अभी तक नहीं जुड़े। यस, ज्योति, कुंदन, रजनी, श्याम, एसएससी, सभी लोगों को यहाँ पे भर भर के गुड मॉर्निंग। तो चलिए इसी के साथ हम लोग बढ़ते हैं मोटिवेशनल कोट की तरफ, और आज का मोटिवेशनल कोट आपके सामने ये रहा। The root of education are bitter but the fruit is sweet. कहते हैं ना दोस्तों, जब आप शिक्षा ले रहे होते हो तो बड़ा तकलीफ होती है शिक्षा लेने में, है ना, थोड़ी सी कड़वी सी होती है, बट जो उसके फल होते हैं, जो उसके रिजल्ट्स होते हैं, वो बहुत ही मीठे होते हैं और बहुत ही अच्छे होते हैं। तो इसलिए हमें क्या करना चाहिए, हमेशा शिक्षा लेनी चाहिए और आगे बढ़ते चलना चाहिए। और इसलिए हम लोग यहाँ पर डेली मिलते हैं मंडे टू फ्राइडे। कब मिलते हैं? मंडे टू फ्राइडे, सोमवार से शुक्रवार, सुबह छह बजे से सात बजे, जहां पर हम लोग करते हैं डीसीए, डेली करंट अफेयर। और फिर सैटरडे को हम लोग करते हैं स्पेशल जीके क्लास, जहां पर आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। चलिए इसी के साथ हम लोग आगे बढ़ेंगे। और यहाँ पे आज पता है आपको जैसे कि नाइन्थ ऑफ अक्टूबर है, और नाइन्थ ऑफ अक्टूबर जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट डे है, क्योंकि आज के दिन मनाया जाता है वर्ल्ड पोस्ट डे। क्या मनाया जाता है? वर्ल्ड पोस्ट डे मनाया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। और इसकी थीम क्या है? Together for trust, collaborating for a safe and connected future. ठीक है, तो आज के ध्यान रखना है आपको, 9 अक्टूबर को क्या मनाया जाता है? वर्ल्ड पोस्ट डे मनाया जाता है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। और मैंने आपको लास्ट क्लास में एक होमवर्क दिया था। होमवर्क ये था, which Indian intelligence agency conducted a successful operation called Kachchhap. ठीक है, किस भारतीय खुफिया एजेंसी ने कच्छप नामक सफलता ऑपरेशन चलाया था? तो करेक्ट आंसर यहां पर क्या हो जाएगा? डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस। क्या हो जाएगा? डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस, जिसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं डीआरआई। क्या बोलते हैं? डीआरआई। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ेंगे और सभी लोग फटाफट से क्या करेंगे, यस टाइप करेंगे, जिससे मुझे ये पता चल जाए कि मेरी स्क्रीन और वॉइस एकदम क्लियर है और आप लोग तैयार हैं प्रीवियस डे के क्वेश्चंस के रिवीजन के लिए, सो that कि हमारे पुराने क्वेश्चंस भी याद होते चले। तो यहाँ पे यस अंकुर कह रहे हैं, एएसआर, नेहा, आर्टिस्ट, चलिए सभी ने यस टाइप कर दिया। तो बढ़ते हैं हम लोग पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Dash nominated for best director at Asia Pacific Screen Award for Tora's Husband. देखिए डैश को तोरास हस्बैंड के लिए एशिया पैसिफिक स्क्रीन अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ निर्देशक के लिए नामांकित किया गया है। क्या वो रीमा दास है, अपर्णा सेन है, कौशिक गांगुली है और ईशान घोष है? कौन है? रीमा दास। रीमा दास, तो जो लोग रीमा दास कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number one correct answer हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Option number one is the correct answer. अगला सवाल आपके स्क्रीन पर, on which day we celebrate world teachers day? विश्व शिक्षक दिवस हम किस दिन मनाते हैं? क्या हम लोग तीन अक्टूबर को मनाते हैं, चार अक्टूबर, पांच अक्टूबर या फिर छह अक्टूबर को मनाते हैं? पांच पांच पांच, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा पांच अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस मनाया जाता है। World teacher day celebrated on fifth of October. ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, Indian Navy develops indigenous navigation system anti swarm drones to safeguard from enemy attacks, what is the name of the indigenous navigation system? देखिए भारतीय वायुसेना, सॉरी भारतीय नौसेना ने दुश्मन के हमलों की सुरक्षा के लिए जो है स्वदेशी नेविगेशन प्रणाली झुंड रोधी ड्रोन विकसित किए हैं। स्वदेशी नेविगेशन प्रणाली का नाम क्या है? निशार है, निसार है, प्रबल है और निर्माण है। जल्दी से बताइए। बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा जो लोग कह रहे हैं option number one Nisar, Nisar is the correct answer. ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे ड्रोन का नाम क्या है, निसार। अगला जो है आपके लिए क्वेश्चन ये रहा, in the Asian game Lovlina Borgohain lost to Li Qian and finish with the silver medal, which nation does Li Qian belongs to? देखिए एशियाई खेलों में लवलीना बोरगोहेन जो है ली कियान से हार गई और रजत पदक के साथ समाप्त हुई। ली कियान किस देश से संबंधित है? चाइना, साउथ कोरिया, जापान और रशिया। क्या होगा करेक्ट आंसर? चाइना। चाइना यहाँ पे कह रहे हैं अमित, अंकुर कह रहे हैं चाइना होना चाहिए, तो करेक्ट आंसर जो लोग कह रहे हैं चाइना उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number one is the correct answer. अगला सवाल आपके लिए ये रहा, India secured the gold medal in which relay race format at the nineteenth Asian game? Bharat ने 19वें एशियाई खेलों में जो है किस रिले दौड़ प्रारूप में स्वर्ण पदक हासिल किया है? क्या वो four into hundred, four into two hundred, four into three hundred और फोर इंटू फोर हंड्रेड, किसमें जीता है? फोर इंटू फोर हंड्रेड कह रहे हैं स्टोइक, ऋषभ, इंद्रपाल, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा option number four, four into four hundred relay में जो है भारत ने स्वर्ण पदक जीता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, the twenty thirty FIFA world cup, ठीक है 2030 FIFA world cup will be hosted in how many continent? 2030 FIFA विश्व कप जो है कितने महाद्वीपों में आयोजित किया जाएगा? वन, टू, थ्री या फिर फोर, कितने में होगा? थ्री, थ्री कह रहे हैं तो करेक्ट आंसर होगा थ्री कॉन्टिनेंट में होगा। और वो तीन कॉन्टिनेंट कौन कौन से हैं? एक अफ्रीका हो जाएगा, एक यूरोप हो जाएगा और तीसरा जो है अमेरिका हो जाएगा। ये आपको ध्यान रखना है, तीन कॉन्टिनेंट में जो है 2030 फुटबॉल जो है फीफा वर्ल्ड कप होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, which of the following person won gold medal in men's javelin throw at the nineteen Asian game. कह रहे हैं निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने 19वें एशियाई खेलों में पुरुषों की भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीता? नीरज चोपड़ा, किशोर कुमार जेना, रॉड्रिक जैन की डीन और जैकब वेल्देज। यहां पर ए ऑप्शन, ए ऑप्शन कह रहे हैं, तो जो लोग ए ऑप्शन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा नीरज चोपड़ा जी ने जीता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, which of the following is not part of archery compound women's team winning gold in nineteen Asian game. निम्नलिखित में से कौन 19वें एशियाई खेलों में स्वर्ण जीतने वाले तीरंदाजी कंपाउंड महिला टीम का हिस्सा नहीं थी? ज्योति सुरेखा वैनम, अदिति गोपीचंद, पर, यहाँ परनीत कौर और दीपिका कुमारी। दीपिका कुमारी, दीपिका कुमारी जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4, दीपिका कुमारी जो है इस टीम का हिस्सा नहीं थी, ठीक है। चलिए अगला question, Deepika Pallikal and Harinder Pal Sandhu is related to which sport. देखिए दीपिका पलिकल और हरिंदर पाल संधू जो है वो किस खेल से संबंधित है? टेनिस, क्रिकेट, स्क्वैश और टेबल टेनिस। स्क्वैश, स्क्वैश जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा और इसमें हम लोगों ने स्वर्ण पदक जीता था, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला सवाल आपके लिए, India has beaten which country win the gold in compound man event in archery at Asian game 2023। एशियाई खेल 2023 में तीरंदाजी में कंपाउंड पुरुष स्पर्धा में भारत ने किस देश को हराकर स्वर्ण पदक जीता है? ऑस्ट्रेलिया, साउथ कोरिया, पाकिस्तान और जापान। क्या होगा करेक्ट आंसर? यहाँ पे साउथ कोरिया, साउथ कोरिया कह रहे हैं, करेक्ट आंसर हो जाएगा साउथ कोरिया। साउथ कोरिया को हराकर जीता है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला सवाल, India's largest pumped storage was launched at which state. Bharat का सबसे बड़ा स्टोरेज किस राज्य में लॉन्च किया गया है? क्या वो पंजाब, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और हिमाचल प्रदेश? कहां पे किया गया है? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश, तो मध्य प्रदेश के जो है यहाँ मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी, उन्होंने दोस्तों किया था, ये आपको ध्यान रखना है। कौन है मुख्यमंत्री? शिवराज सिंह चौहान, ये याद रखेंगे, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके, तो ये थे हमारे दोस्तों प्रीवियस डे के क्वेश्चन जिसका भी हम लोगों ने किया है रिवीजन। अब हम लोग यहाँ पे करेंगे दोस्तों वो top five news of the day जो कि आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और साथ में आपको पता होना चाहिए कि आपके आसपास क्या चल रहा है। तो एक एक पॉइंट पे नजर डालते हुए चलते हैं और फटाफट से लाइक और शेयर भी करते हुए चलते हैं। पहला पॉइंट आपके स्क्रीन पर ये रहा, नॉर्वेगियन ऑथर जो है जॉन फोस, क्या नाम है इनका? जॉन फोस, उन्होंने नोबेल प्राइज इन लिटरेचर जीत लिया है 2023 का। नोबेल पुरस्कार 2023 का जो है एक नॉर्वेगियन लेखक है जिनका नाम है जॉन फोस, उन्होंने जीत लिया है। तो अगर आपसे पूछा जाएगा सवाल who won the Nobel Prize in literature in 2023, तो आप कहेंगे जॉन फोस, ठीक है, ये याद रखिएगा। उसके बाद बात करते हैं अगले पॉइंट पर। अगला पॉइंट आपकी स्क्रीन पर, ईरान की जो नरगिस मोहम्मदी हैं, कौन? नरगिस मोहम्मदी, उन्होंने 2023 का नोबेल पीस प्राइज जीता है, ठीक है। नोबेल शांति पुरस्कार 2023 का जो है किसने जीता है? तो नरगिस मोहम्मद ने जीता है। अगर आपसे पूछेंगे कि नरगिस मोहम्मदी जो है वो किस देश को बिलोंग करती हैं, तो ईरान को बिलोंग करती हैं, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। चलिए अगले पॉइंट में पढ़ते हैं। अगला पॉइंट आपकी स्क्रीन पर ये रहा, India Indian man clinched gold without having to bat. आपको पता होगा कि हमने एशियन गेम में जो है क्रिकेट में जो है गोल्ड मेडल जीत लिया है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो इंडियन टीम ने जीता है गोल्ड मेडल। चलिए आगे बढ़ते हैं इसी के साथ अगला जो है पॉइंट आपके स्क्रीन पर, सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी चंद्रशेखर चिराग चंद्रशेखर शेट्टी जो है उनकी जोड़ी ने गोल्ड मेडल जीता है men's double badminton after defeating Korea, ठीक है। किसको हराने के बाद? कोरिया को हराने के बाद जीता है। तो आपसे सवाल पूछा जाएगा कि सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी किस खेल से संबंधित है, तो आप कहोगे बैडमिंटन से संबंधित है। फिर आपसे पूछेंगे एशियन गेम में इनकी जोड़ी ने कौन सा पदक जीता है, तो इनकी जोड़ी ने गोल्ड मेडल जीता है। फिर कहेंगे कि इनकी जोड़ी ने किस देश के प्लेयर को हराकर जो है ये स्वर्ण पदक जीता है, तो आप कहोगे कोरिया की टीम को हरा के जीता है, ठीक है। तो याद रखेंगे सात्विक साईराज और जो है चिराग शेट्टी, ठीक है। अगला जो है पॉइंट आपकी स्क्रीन पर ये रहा, प्रोफेसर डॉक्टर जोईता गुप्ता, क्या? जोईता गुप्ता एंड टॉबी किड्स, कौन? Joyeeta Gupta and Toby Kiers receives Spinoza prize in the field of climate change. Climate change जो है दोस्तों उसके फील्ड में जो है दो प्रोफेसर हैं, doctor Joyeeta Gupta and Toby Kiers, उनको दोस्तों मिला है स्पिनोजा प्राइज, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं इसी के साथ। तो दोस्तों ये था हमारे टॉप फाइव न्यूज। अब हम देखेंगे यहाँ पे इंपॉर्टेंट हेडलाइन जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, और आपने देखा होगा ये अखबारों में मेंशन होते हैं, बोल्ड में मेंशन होते हैं और ये टॉप पर मेंशन होते हैं। तो इससे सवाल पूछा जाता है एसएससी में, रेलवे में और डिफेंस एग्जाम में खासकर। तो बारीकी से देखते हैं एक एक हेडलाइन को और इन्हीं हेडलाइन पर लास्ट में हम लोग करेंगे क्विज और देखेंगे कौन अच्छा परफॉर्म कर रहा है। तो पहला हेडलाइन आपके स्क्रीन पर देखिए, India at the rate Asian game. तो भारत ने जो है एशिया गेम आपको पता है दोस्तों जहां पे समापन हो चुका है, मतलब आज जो है क्लोजिंग सेरेमनी हो जाएगी, है ना। तो क्लोजिंग सेरेमनी में आठ, आठ अक्टूबर को ऑलरेडी हो चुकी है, राइट। तो अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि भारत ने टोटल पदक, दोस्तों अब तक का सर्व, सर्वश्रेष्ठ जो है परफॉर्मेंस रहा है भारत का, 107 जो है हमने टोटल मेडल जीते। कितने टोटल मेडल अगर आपसे पूछा जाएगा कि पदक तालिका में भारत ने कितने पदक जीते हैं, तो एक पदक जीते हैं, जिसमें 28 स्वर्ण पदक, 28 कितने गोल्ड जीते हैं ये आपको ध्यान रखना है, और 38 जो है सिल्वर जीते हैं और 41 जो है वो ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। ठीक है, तो भारत ने कितने जीते? 107 मेडल जीते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। और इट इज वेरी मतलब प्राउड मोमेंट फॉर अस कि हमारी टीम जो है अब धीरे धीरे बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रही है। हमारे जितने प्लेयर्स हैं वो हर एक खेल में अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। तो आप भी कमेंट करके आज जरूर बताइएगा कि आखिर आपको कौन सा खेल पसंद है जिसमें आप रुचि रखते हो या आपने कभी परफॉर्म किया। अगर आप लोगों में से किसी ने स्टेट या नेशनल के लिए खेला है या फिर डिस्ट्रिक्ट के लिए तो जरूर मेंशन करिएगा कमेंट बॉक्स में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो हेडलाइन है वो आपके सामने ये रहा, विश्व सेरेब्रल पॉलिसी दिवस 6 अक्टूबर को मनाया जाएगा। कौन सी पॉलिसी का डे मनाया जाएगा? तो यहाँ पे याद रखेंगे सेरेब्रल पॉलिसी कहा जाता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, क्या है? सेरेब्रल पॉलिसी पॉलिसी। अच्छा, यहाँ पे अगर हम बात करते हैं कि सेरेब्रल पाल्सी जो है ये मनाया जाता है 6 अक्टूबर को, और इसका जो अगर आपसे पूछ लेंगे कि बताइए इस बार का विषय क्या है, तो टुगेदर स्ट्रॉन्गर, क्या है इसका थीम? थीम को हम लोग हिंदी में कहते हैं विषय। ठीक है, तो 2023 का अगर विषय पूछेंगे तो आपको याद रखना है टुगेदर स्ट्रॉन्गर। क्या है? टुगेदर स्ट्रॉन्गर। ठीक है, तो याद रखना है together stronger is the theme of world cerebral palsy day. ठीक है, चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं अगले हेडलाइन पर। आरबीआई ने रेपो दर जो है 6.5% पर, 6.5% पर अपरिवर्तित रखा है। जोखिम समान रूप से संतुलित, गवर्नर शक्तिकांत दास जी ने ऐसा कहा है। ठीक है, तो आरबीआई जो था दोस्तों रेपो रेट जो पहले से थी 6.5% उसको फिर से कंटिन्यू कर रहा है, उसको अनचेंज रखा है और कह रहे हैं कि जो रिस्क है वो दोस्तों बैलेंस है। गवर्नर शक्तिकांत दास जी ने ऐसा कहा है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, कितना है? 6.5% है। ठीक है, क्या है? रेपो दर है, रेपो रेट। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है आपके सामने हेडलाइन, केंद्र ने राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड, क्या राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड के गठन को जो है अधिसूचित किया, जो देश भर में हल्दी किसानों के लंबे समय से चली आ रही एक मांग थी। ठीक है, the centre notified the constitution of the national turmeric board, a long standing demand of the turmeric farmers across the country. तो किसानों की बहुत समय से मांग थी कि यहाँ पे एक दोस्तों टर्मरिक बोर्ड होना चाहिए, तो अब वो दोस्तों यहाँ पर ऑलरेडी नोटिफाई कर दी गई है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला point, professor doctor Joyeeta Gupta, क्या नाम है? डॉक्टर जोईता गुप्ता और तो जो है टोबी किर्स, उनको जो, जो है जलवायु परिवर्तन क्षेत्र में स्पिनोजा पुरस्कार मिला है। कौन सा पुरस्कार? स्पिनोजा पुरस्कार। सवाल कैसे पूछा जाएगा कि बताइए जलवायु परिवर्तन के लिए स्पिनोजा पुरस्कार 2023 किसको दिया गया है? तो प्रोफेसर डॉक्टर जोईता गुप्ता और टॉबी किर्स। ठीक है, तो आप ध्यान रखिएगा। तो professor doctor Joyeeta Gupta and Toby Kiers receives Spinoza prize in field of climate change. ठीक है, आगे बात करते हैं, अगला जो हेडलाइन है, देखिए नॉर्वेगियन एक लेखक है जिनका नाम है जॉन फॉर्स। क्या? जॉन फॉर्स। जॉन फॉसेस ने जो है 2023 के लिए साहित्य का नोबेल पुरस्कार जीता है। तो नॉर्वेगियन ऑथर जिनका नाम है Jon Fosse wins Nobel Prize in literature for 2023, ये याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगले हेडलाइन की। भारत की जो पुरुष तीरंदाजी रिकर्व टीम थी उसने ऐतिहासिक रजत पदक के साथ जो है समापन किया है। रजत पदक मतलब सिल्वर मेडल, तो ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो India men's archery recurve team finished with the historic silver medal. ठीक है, आगे बढ़ेंगे, अगला जो पॉइंट है सेला सुरंग। सेला सुरंग जो है दुनिया की सबसे लंबी बाय लेन, क्या है, बाय लेन सुरंग जो है पूरी होने के करीब है और इसकी लंबाई जो है वो है 1555 मीटर। ठीक है, मतलब लगभग डेढ़ किलोमीटर इसकी लग, जो है लंबाई है अगर आपसे पूछा जाए तो। और ये सबसे लंबी बाय लेन जो है टनल या फिर हिंदी में कहेंगे सुरंग है। ठीक है, तो सेला टनल, क्या नाम है, Sela tunnel, world's longest bi lane tunnel near of completion. ठीक है, तो कंप्लीट होने वाली है। आगे बात करते हैं, अगला जो हेडलाइन है, भारत को लगातार तीसरी बार AIBD का जो है अध्यक्ष चुना गया है। ठीक है, तो भारत तीसरी बार यहाँ पर AIBD की जो है अध्यक्षता करेगा, तो ये आपको ध्यान रखना है, ये कई बार एग्जाम में पूछा जाता है AIBD। ठीक है, चलिए अगले की यहाँ पे हेडलाइन की तरफ। हाँ जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है आपके लिए हेडलाइन, ईरान की जो है नारगिस मोहम्मदी, क्या नाम है, नरगिस मोहम्मदी, उनको जो है 2023 का नोबेल पुरस्कार दिया गया है शांति में। ठीक है, तो नोबेल शांति पुरस्कार 2023 नरगिस मोहम्मदी को दिया गया है, जो कि ईरान को बिलोंग करती हैं, ईरान से संबंधित हैं। तो आप देख सकते हैं Iran Narges Mohammadi wins the 2023 Nobel peace prize. आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट जो है महेंद्र सिंह धोनी, कौन, कैप्टन कूल महेंद्र सिंह धोनी को जियो मार्ट, किसका, जियो मार्ट का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। तो आपसे पूछा जाएगा who has appointed as the Jio Mart brand ambassador, Jio Mart के जो है एम्बेसडर नियुक्त कौन हुए हैं, तो महेंद्र सिंह धोनी हुए हैं। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट पर। अगला पॉइंट आपके लिए एच एस प्रणॉय, कौन, एच एस प्रणॉय ने पुरुष एकल बैडमिंटन में खेलों में दूसरे पदक के लिए भारत के 41 साल के लंबे इंतजार को समाप्त करते हुए एक ऐतिहासिक उपलब्धि दर्ज की है। कौन, एच एस प्रणॉय। आपके एग्जाम में पूछा जाएगा कि एच एस प्रणॉय जो है वो किस खेल से संबंधित है, तो आप कहोगे बैडमिंटन से संबंधित है। ठीक है, तो H S Prannoy scripted a historic feat as he ended India's 41 year long wait. कितने साल का जो है लंबा समय था भाई वेट किया हमने, इंतजार किया, तो 41 साल का। ठीक है, for a second medal at the games in men single badminton. ठीक है, आगे बात करते हैं अगला जो है हेडलाइन, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय अनुसंधान सम्मेलन का उद्घाटन जो है किया है। तो president Murmu to inaugurate international research conference. आगे बढ़ेंगे, 185 लोग लाइव है, फटाफट से लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। अगला जो है हेडलाइन आपकी स्क्रीन पर, प्रधानमंत्री ने भारत के 100 एशियाड पदक जीतने की महत्वपूर्ण उपलब्धि की सराहना की थी। 10 अक्टूबर को दल की मेजबानी ये करेंगे। ठीक है, तो PM hails momentous achievement of India winning 100 Asiad medal to host contingent on October 10। ठीक है, तो दोस्तों अभी तक का हमारा सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन रहा है एशियन गेम में, और 100 जब पदक जीते गए थे तब जो है भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी ने जो है कॉन्ग्रेचुलेट किया था, और ये 10 अक्टूबर को क्या करेंगे, जब हमारी टीम आएगी तो उसको लीड करेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़े। अगला जो है दोस्तों हेडलाइन, स्पेन के पीएलडी स्पेस ने यूरोप के लिए मील का पत्थर साबित होने वाला निजी पुनः प्रायोजित रॉकेट लॉन्च किया है। Spain PLD space launches private reusable rocket in milestone for Europe. ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बात करते हैं राजस्थान के मुख्यमंत्री, और राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन है? अशोक गहलोत। ठीक है, तो अशोक गहलोत जी ने विधानसभा चुनाव से पहले तीन नए जिलों की घोषणा की है। तो तीन नए जिले और बनेंगे, ये दोस्तों चुनाव से पहले राजस्थान के मुख्यमंत्री ने घोषित किया है, जिनका नाम है अशोक गहलोत। ठीक है, आगे बात करें, चलिए अगला जो है आपके स्क्रीन पर ये रहा। ठीक है, भारतीय पुरुषों ने बिना बल्लेबाजी किए स्वर्ण पदक जीत लिया। ठीक है, India man clinch gold without having to bat. ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला जो है राजस्थान के मुख्यमंत्री जो हैं उन्होंने राज्य में चुनाव के बीच जाति सर्वेक्षण की घोषणा की है। इससे पहले बिहार सरकार ने भी किया हुआ है कि जो है कास्ट सर्वे कराया था, और अब जो है बिहार के बाद राजस्थान जो है वो कराने वाला है। तो Rajasthan CM announces caste survey as state head into election. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट पर। अगला पॉइंट आपकी स्क्रीन पर ये रहा, राजत रजनीकांत, क्या नाम है? राजत रजनीकांत की जो है द सर्वाइवर, क्या नाम है? द सर्वाइवर ने कांस वर्ल्ड फिल्म फेस्टिवल में अन्य अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कारों के बीच सर्वश्रेष्ठ एक्शन फिल्म का पुरस्कार जीता है। ठीक है, तो रजत या फिर राजत जो है, Rajat Rajinikanth the survivor, survivor wins best action film at Cannes World Film Festival among other international laurel. आपसे पूछा जाएगा कि बताइए हाल ही में best action film at Cannes World Film Festival among other international laurel जो है किसके द्वारा जीता गया है? तो द सर्वाइवर के द्वारा। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला जो है पॉइंट आपकी स्क्रीन पर, सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी जो है उन्होंने कोरिया को हराकर पुरुष युगल में बैडमिंटन स्वर्ण पदक जीत लिया है, तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। मिक्स डबल बैडमिंटन में जो है कोरिया को हराकर सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी जो है उन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। तो Satwik Sairaj Rankireddy and Chirag Chandrasekhar Reddy wins gold in men's double badminton after defeating Korea, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो ये थे हमारे इंपॉर्टेंट हेडलाइन, लेकिन इन हेडलाइन पर किस प्रकार से पूछे जाएंगे सवाल उसको करेंगे हम लोग क्विज के फॉर्म में। लेकिन उससे पहले सभी लोग बताएंगे हाउ इज द जोश। अगर हाई है तो फटाफट से यस टाइप करेंगे, जिससे मुझे ये पता चल जाए कि आप लोगों ने बारीकी से हेडलाइन देखा है और अब आप तैयार हैं क्विज के लिए। तो यहाँ पे यस यस यस, तो हम लोग बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन के साथ और पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। What is the theme for World Cerebral Palsy Day 2023? विश्व सेरेब्रल पाल्सी दिवस जो है 2023 का विषय क्या है? क्या ये move as one, make your mark, million of reason और together stronger? Option number D कह रहे हैं टुगेदर स्ट्रॉन्गर, टुगेदर स्ट्रॉन्गर। तो जो लोग टुगेदर स्ट्रॉन्गर कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। इस बार का जो थीम है वर्ल्ड जो है, अगर हम बात करते हैं सेरेब्रल पाल्सी डे का, तो वो है टुगेदर स्ट्रॉन्गर, ठीक है। थोड़ा डिटेल में चलते हैं तो हम बात करते हैं विश्व सेरेब्रल पाल्सी जो है दिवस एक वैश्विक उत्सव है जो सेरेब्रल पाल्सी सीपी और इसके व्यक्तियों जो है परिवारों और समुदायों पर पड़ने वाले प्रभाव को प्रकाश डालता है, ठीक है। हर साल 6 अक्टूबर को ये मनाया जाने वाला यह दिन सीपी के बारे में जागरूकता बढ़ाने, इस स्थिति के जो है साथ रहने वाले लोगों को समर्थन करने और अधिक समावेशन और जो है समझ की जो है वकालत करने वाले के लिए जो है मंच के रूप में कार्य करता है। 2023 में विश्व सेरेब्रल पाल्सी जो है दिवस का विषय है टुगेदर स्ट्रॉन्गर। देखिए सेरेब्रल पाल्सी है क्या, इसमें दोस्तों क्या होता है कि अपने ब्रेन में एक सेरेब्रल होता है, ठीक है, जिस सेरिबेलम होता है, है ना, सेरेब्रम आपने सुना होगा। सेरेब्रल जो, जो होता है तो उसको हम लोग कहते हैं सेरेब्रल पाल्सी जो हम बात करें, उसमें प्रॉब्लम होने की वजह से शरीर में प्रॉब्लम हो जाना एक बहुत ही बड़ा कारण होता है। और उसको जो है एक दोस्तों जागरूकता फैलाने के लिए कि भाई किस तरीके से हम लोग उसको बचाव कर सकते हैं, तो एक ये दिवस 6 अक्टूबर को मनाया जाता है और इस बार की जो थीम है वो है टुगेदर स्ट्रॉन्गर, ठीक है। चलिए आगे, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है आपके स्क्रीन पर ये रहा question, what is the repo rate for the financial year 2023-2024 announced in the bi monthly monetary policy? देखिए द्विमासिक मौद्रिक नीति में घोषित वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए रेपो दर क्या है? छह प्रतिशत, छह दशमलव दो पांच, छह दशमलव पांच शून्य और छह दशमलव सात पांच।
तो यहाँ पे कह रहे हैं ऑप्शन नंबर सी होना चाहिए छह दशमलव पांच शून्य प्रतिशत। जो लोग कह रहे हैं ऑप्शन नंबर थ्री, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। Option number three is the correct answer. थोड़ा डिटेल में बात करते हैं तो RBI keeps repo rate unchanged at 6.5 percent. देखिए रेपो दर जो है इस बार जो जो चली आ रही थी उसको कंटिन्यू किया है, कोई बदलाव नहीं किए गए हैं उसमें। तो इस बार रेपो दर जो है पहले जो थी 6.5 परसेंट उसको कंटिन्यू किया है आरबीआई ने, और ऐसा जो है शक्तिकांत दास जी जो कि आरबीआई गवर्नर उन्होंने बताया है। अब देखिए रेपो दर होती क्या है। देखिए हमारे भारत में आरबीआई जो है, आरबीआई ये एक सेंट्रल बैंक है। क्या है ये? सेंट्रल बैंक है, सेंट्रल बैंक है। इसी को हम लोग क्या कहते हैं? एपेक्स बैंक कहते हैं। क्या कहते हैं? एपेक्स बैंक कहते हैं, क्योंकि इससे ऊंचा बैंक कोई है नहीं अपने भारत में, तो इसको एपेक्स बैंक कहते हैं। और इसको बैंकर्स बैंक भी कहते हैं, बैंकर्स बैंक। देखिए बैंकर्स बैंक इसलिए कहा जाता है कि हमें लोन लेना होता है तो हम बैंक के पास जाते हैं, लेकिन बैंकों को लोन लेना होता है तो वो आरबीआई के पास जाते हैं। तो देखिए आरबीआई तो सेंट्रल बैंक हो गया, इसके नीचे होते हैं सारे कमर्शियल बैंक, ठीक है, जैसे कि एसबीआई हो गया, ठीक है, पीएनबी हो गया, ठीक है, पंजाब नेशनल बैंक हो गया, एचडीएफसी हो गया, ठीक है, एचडीएफसी हो गया, एक्सिस बैंक हो गया, ये सब क्या है? ये कमर्शियल बैंक है, ठीक है। अब देखिए जब क्या होता है कि अब आखिर रेपो दर बदला क्यों जाता है उसकी हम बात करते हैं। तो देखिए आपको एक चीज ध्यान रखना है कि जब भी किसी को पैसे लेने होंगे, ठीक है, क्या होगा, यहाँ पे कोई एक सिटीजन है, एक पर्सन है, पर्सन नंबर वन, ठीक है, पी वन लिख देते हैं। अब उसको लोन चाहिए होगा। देखिए अब भारत में और हर जगह एक होता है टर्म इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन मतलब होता है मुद्रास्फीति। क्या होता है? मुद्रास्फीति होता है। मुद्रास्फीति का मतलब क्या है? एक तरीके की महंगाई को दर्शाता है, ठीक है। और मुद्रास्फीति होती क्यों है कि लिक्विडिटी मनी की वजह से। किसकी वजह से? लिक्विडिटी मनी की वजह से होती है। अब लिक्विडिटी मनी क्या है? तरलता है। अब तरलता क्या होता है? तो तरलता का मतलब है कि आपके हाथ में कितना पैसा है जो आप खर्च कर सकते हो, ठीक है। अब मान लीजिए किसी को खर्च कर रहे हैं पैसे, अब उसके पास पैसे नहीं तो वो जाएगा लोन लेने कमर्शियल बैंक के पास। किसके? कमर्शियल, या तो एसबीआई के पास या पीएनबी के पास। और ये लोन देते हैं, लोन इसलिए देते हैं क्योंकि इनको मिलता है इंटरेस्ट, है ना, इंटरेस्ट मिलेगा तो ये तो लोन जल्दी से देंगे। अब मान लीजिए कि यहाँ पर एसबीआई के पास पैसे नहीं है तो वो क्या करेगा, वो आरबीआई से लोन लेगा, ठीक है, आरबीआई से लोन लेगा। आरबीआई से जब लोन लेगा तो मान लीजिए पहले पांच परसेंट पे ये लोन दे रहा था आरबीआई एसबीआई को कि ठीक है मैं लोन दूंगा लेकिन पांच प्रतिशत का मैं आपको उससे ब्याज भी लूंगा, ठीक है। तो अब एसबीआई क्या करेगा, इसको दस प्रतिशत से आप क्या करेगा, इस पर्सन को दे देगा। क्यों दस परसेंट से? क्योंकि खुद का भी तो फायदा देखेगा, पांच परसेंट तो इंटरेस्ट इनको देना है और पांच परसेंट खुद भी लेगा, है ना। तो अब क्या हुआ कि यहाँ पे जैसे इसके पास पैसे आए तो ये खर्च करने चला गया मार्केट में। अब जैसे ही मार्केट में जाएगा तो डिमांड बढ़ेगी और डिमांड बढ़ेगी तो क्या होगा, प्राइस बढ़ जाएगी और प्राइस बढ़ेगी तो इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा क्योंकि इसके पास पैसे खर्च करने के लिए हैं, ठीक है। तो ये सोचेगा समझेगा भी नहीं और खर्च कर देगा।
अब क्या हुआ, आरबीआई को पता चल गया कि यार इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, तो इन्फ्लेशन कंट्रोल करना होता है, आरबीआई को यही करना होता है, ठीक है। तो वो क्या करता है, मॉनेटरी टूल का इस्तेमाल करता है। मॉनेटरी टूल में आते हैं repo rate, reverse repo rate, cash reserve ratio, statutory liquidity ratio आते हैं, ठीक है। अब देखिए यहां पे जब लगा कि आरबीआई भाई ये एसबीआई तो बहुत पैसे दे रहा है, तो इन्होंने क्या किया, इंटरेस्ट रेट बढ़ा के कर दिया कि हम तो 15% करेंगे। वैसे हुआ नहीं है अभी तक, लेकिन मैं एक एजम्पशन कर रहा हूं कि 15% बढ़ा देगा। अब 15% बढ़ा देगा तो एसबीआई क्या करेगा, अब बोलेगा कि यार इसने अब 15% तो इन्हीं को देना है, तो मैं इधर काम करता हूं 25% कर देता हूं। तो बताइए अब 25% कोई लेने थोड़ी जाएगा। 1 लाख रुपए आप मान लीजिए लोन लिए और 1,25,000 देना पड़ रहा है, तो कोई फायदा हो ही नहीं रहा आपका, है ना। तो अब यहाँ पे लोन लोग कम लेंगे, लोन कम लेंगे तो लोगों के पास पैसा नहीं रहेगा खर्च करने के लिए, पैसा नहीं रहेगा तो डिमांड कम हो जाएगी। क्या हो जाएगी, डिमांड कम हो जाएगी। डिमांड कम होगी तो उसकी रेट कम हो जाएगी, प्राइस कम हो जाएगा। प्राइस कम हो जाएगा तो मतलब महंगाई कम हो जाएगी, इन्फ्लेशन कम हो जाएगी। यही तो आरबीआई चाहता था, राइट। तो आपको ध्यान रखना है। तो जब आरबीआई लोन देता है कमर्शियल बैंक को, उसको हम कहते हैं रिवर्स रेपो रेट, जो कि 6.5% प्रेजेंट में है, ये याद रखेंगे। और यही दोस्तों जब कमर्शियल बैंक आरबीआई को लोन देते हैं, उल्टा देते हैं। अभी आरबीआई किसको दे रहा है, कमर्शियल बैंक को दे रहा है, ठीक है, कमर्शियल बैंक को। जब कमर्शियल बैंक आरबीआई को देने लगे तो उसको हम कहते हैं रिवर्स। अब रिवर्स हो गया ना, तो reverse repo rate, R R R कहते हैं, रिवर्स रेपो रेट कहते हैं, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, समझ में आया, अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। थोड़ा सा ये क्लियर करना जरूरी था आखिर रेपो रेट होता क्या है। अगला question, the Indian government officially establish the National Turmeric Board and which ministry will oversees its operation. देखिए भारत सरकार ने आधिकारिक तौर पर राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड की स्थापना की और कौन सा मंत्रालय इसके संचालन की देखरेख करेगा? क्या वो Ministry of Agriculture and Farmers Welfare, Ministry of Commerce and Industry, Ministry of Consumer Affair, Food and Public Distribution, या फिर Ministry of Food Processing Industry? B option, B option कह रहे हैं, तो करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाए, करेक्ट आंसर होगा B option, Ministry of Commerce and Industry correct answer होगा, वाणिज्य एवं जो है उद्योग मंत्रालय, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले आ, थोड़ा सा डिटेल चलेंगे। तो दोस्तों देश भर के हल्दी किसानों की लंबे समय से चली आ रही मांग को पूरा करते हुए जो है भारत सरकार ने आधिकारिक तौर पर राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड की स्थापना की है, ठीक है। तो नेशनल टर्मरिक बोर्ड की स्थापना की कर दी गई है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। केंद्रीय वाणिज्य मंत्रालय के तहत बोर्ड भारत में हल्दी और जो है हल्दी और हल्दी से संबंधित उत्पादों के विकास और विकास के लिए समर्पित होगा कि कैसे हम लोग हल्दी का उत्पादन बढ़ा सकते हैं, कैसे हल्दी से बने हुए जो प्रोडक्ट्स हैं उनका दोस्तों प्रोडक्शन बढ़ा सकते हैं, ठीक है।
भारत दुनिया में हल्दी का जो है अग्रणी उत्पादक और निर्यातक है। हल्दी के सबसे बड़े जो उत्पादक राज्य महाराष्ट्र है। देखिए महाराष्ट्र दोस्तों हल्दी बहुत होता है महाराष्ट्र में, तेलंगाना, कर्नाटक और तमिलनाडु। तो मतलब अगर आप देखोगे तो जो हमारे साउथ वाले स्टेट है उधर पर हल्दी आपको ज्यादा देखने को मिलेगी। और जो ये टर्मरिक होता है ना, it works like a medicine, ठीक है। कैसे वर्क करता है? ये एक दवा की तरह काम करता है, ये आपको ध्यान रखना है। अब देखिए टर्मरिक ये भारत में कब से चला आ रहा है और लोगों को पता है कि हल्दी जो है बहुत ही अच्छा होता है। कई बार अगर आप देखोगे कि बॉडी पेन हो रहा होता है तो लोग कहते हैं कि थोड़ा सा हल्दी मिलाकर मिल्क पी लीजिए, बॉडी पेन चला जाएगा, ठीक है। अब देखिए हम लोग तो यहाँ पर क्या कर पाए कि हम लोग जो है अपने नाम पर ये नहीं करा पाए कि हमने टर्मरिक से दवाई निकाली, लेकिन अमेरिका इसमें इंटेलिजेंट है ना भाई। अमेरिका क्या किया भाई, उसने देखा कि भारत तो यूज करता है, अब हमें यूज तो करते थे, हमें पता भी था, लेकिन वहां पे अमेरिका चांस मार गया, अमेरिका ने नाम ले लिया कि भाई टर्मरिक से मेडिसिन बनता है, और अब लोग कहते हैं कि भाई अमेरिका ने बताया है ना, लेकिन हमारे भारत में तो कब से चला आ रहा है, है ना, सदियों से। तो आपको ध्यान रखना है, turmeric works as a medicine. चलिए आगे बढ़ते हैं। और वैसे भी हमारे यहाँ देसी नुस्खे जो होते हैं वो ज़्यादा यूज होते हैं, जैसे नीम की पत्तियां हो गई, तुलसी हो गए, एलोवेरा हो गए, टर्मरिक हो गया, है ना। अभी पेट खराब हो जाए तो लोग कहते हैं अजवाइन समथिंग वो ले लो, काला सॉल्ट ले लो, मतलब ब्लैक सॉल्ट ले लो, है ना। तो बहुत सारी चीज़ जो है दोस्तों देसी यूज होती है, ठीक है। आगे बढ़े चलिए। और घर में तो आप लोग रहते ही हो, तो मम्मी पापा लोग तो ऐसे नुस्खे बताते हैं, आपको तो पता ही होगा बिल्कुल, है ना, और काम भी करता है, बहुत अच्छा असर करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following person received the Spinoza Prize 2023 in the field of climate change? निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को जलवायु परिवर्तन के क्षेत्र में स्पिनोजा पुरस्कार 2023 प्राप्त हुआ है? Ignace Snellen, professor doctor Joyeeta Gupta और Toby Kiers, only two and three। क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी डी कह रहे हैं, यहां पे करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, only two and three is the correct answer. आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले जिन्होंने अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया, फटाफट से लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। थोड़ा डिटेल में चलेंगे तो भारतीय मूल की जो प्रोफेसर है डॉक्टर जोयिता गुप्ता और नीदरलैंड में एक समारोह में जलवायु परिवर्तन के क्षेत्र में उनके काम के लिए जो है डच विज्ञान में सर्वोच्च पुरस्कार स्पिनोजा पुरस्कार मिला है। और प्रोफेसर टॉबी, टॉबी जो है किर्स, ये एन डब्ल्यू ए स्पिनोजा पुरस्कार पाने वाले सबसे कम उम्र के प्राप्तकर्ता हैं, ये याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले। या अच्छा देखिए यहाँ पे क्लाइमेट से रिलेटेड बात हो रही है, तो कई बार आप लोगों से पूछा जाता है कि बायोडाइवर्सिटी डे, ठीक है, जिसको हम लोग हिंदी में कहते हैं जैव विविधता दिवस जो है ये कब मनाया जाता है, तो याद रखिएगा 22 मई को मनाया जाता है, ठीक है। अगर पूछेंगे कि एनवायरनमेंट डे कब मनाया जाता है, एनवायरनमेंट डे, तो आपको बताना है एनवायरनमेंट डे जो है ये 5 जून को मनाया जाता है। कब? 5 जून को मनाया जाता है। अगर पूछेंगे कि बताइए वाटर डे कब मनाया जाता है, वाटर डे जल दिवस, तो जल दिवस मनाया जाता है 22 मार्च को। कब मनाया जाता है? 22 मार्च को मनाया जाता है।
अर्थ डे, पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो पृथ्वी दिवस मनाया जाता है 22 अप्रैल को, ठीक है, याद रखिएगा 22 अप्रैल को। सभी लोग होमवर्क नंबर वन लिख लीजिए, कमेंट बॉक्स में आंसर करिएगा आफ्टर द क्लास कि फॉरेस्ट डे कब मनाया जाता है, ठीक है, फॉरेस्ट डे कब मनाया जाता है ये आपको बताना है होमवर्क में, नंबर वन है होमवर्क, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। Which of the following person wins the Nobel Prize in uh, literature for 2023? निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने 2023 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार जीता है? Jon Fosse, Annie Ernaux, Abdul Abdul Razak Gurnah और लुइस ग्लुक। किसने जीता है? तो ए ऑप्शन, ए ऑप्शन जो लोग कह रहे हैं जॉन फोस, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। थोड़ा डिटेल में बात करते हैं तो दो जो है नोबेल पुरस्कार साहित्य में 2023 का वो जो दिया गया है, किसको दिया गया है? जॉन फोस को। The Nobel Prize in literature 2023 goes to Jon Fosse for his innovative plays and prose which give voice to the unsayable, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। अब देखिए नोबेल पुरस्कार की बात आई है, अगर मैं नोबेल पुरस्कार की बात करता हूं तो ये किसके नाम पर है? अल्फ्रेड नोबेल जी के नाम पर है। किसके? अल्फ्रेड नोबेल जी के नाम पर इसका नाम रखा गया था। अल्फ्रेड नोबेल जी जो है इनका देहांत कब हुआ था? ही डाइड इन 1896 और 1896 में ही इसका गठन किया गया नोबेल प्राइज का, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। हालांकि नोबेल पुरस्कार पहली बार दिया गया था 1901 में, और 1901 में इसलिए दिया गया था क्योंकि पांच साल हो चुके थे, तो इनकी जो पांचवी वर्षगांठ थी, ठीक है, तो उसको सेलिब्रेट करने के लिए यहाँ पर क्या किया गया था, नोबेल पुरस्कार देना स्टार्ट किया गया था, ठीक है। फिर आपको ये भी याद रखना है कि नोबेल प्राइज जो है इसमें कैश प्राइस कितना दिया जाता है, ये कई बार पूछा जाता है। तो कैश प्राइस जो है इसमें 10 मिलियन क्रोनर दिया जाता है। कितना? 10 मिलियन क्रोनर दिया जाता है, ये याद रखेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद ये पूछा जाता है कि बताइए नोबेल पुरस्कार कहाँ दिए जाते हैं, तो आपको ध्यान रखना है नॉर्वे और स्वीडन में मिलाकर दिया जाता है। देखिए जब नोबेल पुरस्कार का गठन हुआ था तब सिर्फ और सिर्फ पांच जो है कैटेगरी में इसको दिया जाता था, पहले पांच कैटेगरी में दिया जाता था, बाद में इकोनॉमिक्स को ऐड किया गया, ठीक है, इकोनॉमिक्स को ऐड किया गया। इकोनॉमिक्स को कब ऐड किया गया आप लोग बताइएगा, 1962 में या 1968 में या 1970 में या इनमें से कोई भी नहीं। कमेंट करके बताइएगा, सेकंड होमवर्क लिख लीजिए, ठीक है, कि भाई इकोनॉमिक्स का जो है नोबेल पुरस्कार कब इंट्रोड्यूस किया गया, ये आपको बताना है, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पे पांच फील्ड कौन कौन से हैं, ये सवाल बनता है। तो देखिए एक तो फिजिक्स हो गई, फिजिक्स, केमिस्ट्री। अब बायोलॉजी तो है नहीं, तो बायोलॉजी नहीं है तो लेकिन हम मेडिसिन लिख देंगे भाई, मेडिसिन, बायोलॉजी तो है नहीं तो मेडिसिन, ठीक है, मेडिसिन। फिर उसके बाद एक होता है लिटरेचर, कौन सा होता है? लिटरेचर। फिर होता है पीस, ठीक है, क्या होता है? पीस। तो ये एक दो तीन चार पांच, ये पांच थे, छठवां बाद में ऐड किया गया, वो कब ऐड किया गया वो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। और आपको ये भी याद रखना है, कई बार सवाल पूछा जाता है कि बताइए 1901 में दिया तो गया था पहली बार, तो फिजिक्स में किसको दिया गया था, ये कई बार एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। तो विलियम रॉन्गटन को दिया गया था एक्सरे की खोज के लिए, ठीक है। इस बार अभी केमिस्ट्री का पूछ लिया गया था आप लोगों से कि केमिस्ट्री में किसको दिया गया था, तो केमिस्ट्री में वॉन्ट हॉफ को दिया गया था। किसको? वॉन्ट हॉफ को दिया गया था, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। अब देखिए यहां कह रहे India men's archery recurve team finishes with historic silver medal at Asian Game 2023, who was not in the team. Bharat की पुरुष तीरंदाजी रिकर्व टीम ने एशियाई खेल 2023 में ऐतिहासिक रजत पदक जो है जीत ली, जीता है। टीम में कौन नहीं था? तुषार शेलके जो है, अतानु दास, धीरज बोमदेवरा और मनु भाकर। कौन हो जाएगा? मनु भाकर। मनु भाकर, तो जो लोग मनु भाकर कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, मनु भाकर इस टीम का हिस्सा नहीं थी, ठीक है। डिटेल में बात करते हैं तो India at the rate Asian game जो है आर्चरी रिकर्व मेंस टीम की अगर हम बात करते हैं, अतानु जो है, धीरज और तुषार, ये तीन मेंबर थे, मनु भाकर इसमें नहीं थी। और वैसे भी ये दोस्तों मेंस टीम की बात कर रहे हैं, मनु भाकर जो है वुमेन्स टीम में पार्टिसिपेट कर सकती, राइट। तो याद रखिएगा यहाँ पे जो जीता गया है सिल्वर मेडल, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, रजत पदक जीता गया है। आगे बात करते हैं अगला जो है क्वेश्चन आपके लिए, सेला टनल, कौन सा tunnel? Sela tunnel was seen in news recently, it is located at which of the following place. Sela सुरंग जो है हाल ही में खबरों में देखी गई है, यह निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? मणिपुर में है, अरुणाचल प्रदेश, असम या फिर लद्दाख, कहां पर है? तो अरुणाचल प्रदेश कह रहे हैं, अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, ओके। यहां पे बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ठीक है, बहुत बढ़िया, करेक्ट आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश। क्या हो जाएगा? अरुणाचल प्रदेश करेक्ट आंसर होगा। थोड़ा डिटेल में बात करते हैं तो आप देख पाओगे कि यहाँ पे टनल की जो लंबाई है, ट्विन ट्यूब टनल इसको कहा गया है, क्या कहा गया है? ट्विन ट्यूब टनल, ठीक है। इसकी लंबाई आपको 1515 यहाँ पर देखने को मिलेगी, ठीक है, और 980 मीटर लगभग यहाँ पर एक किलोमीटर देखने को मिलेगी। तो टोटल अगर लंबाई की बात करता हूं तो लगभग ढाई किलोमीटर है, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं सिर्फ अपर वाले पार्ट में तो कितना है, लगभग डेढ़ किलोमीटर के बराबर है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं।
ठीक है, अगला जो है आपके लिए ये रहा सवाल, Who has been elected as the president of Asia Pacific Institute for Broadcasting Development AIBD, जिसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं। ठीक है, प्रसारण विकास के लिए जो है एशिया प्रशांत संस्थान के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? रशिया को, इंडिया को, पाकिस्तान को या फिर चाइना को? इंडिया इंडिया कह रहे हैं तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? अपना प्यारा Bharat, India is the correct answer, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, डिटेल में चलेंगे तो भारत को लगातार तीसरे कार्यकाल के लिए AIBD GC के लिए जो है अध्यक्ष चुना गया है, जो एक अभूतपूर्व घटना है। इससे एशिया प्रशांत और दुनिया भर के प्रसारण संगठनों का जो है भारत पर भरोसा दिखता है और भारत प्रसारण को नया मूल प्रदान करने का अग्रणी बन सकता है। AIBD एक जो है अद्वितीय क्षेत्रीय अंतर सरकारी संगठन है जिसमें 44 देशों के 92 सदस्य संगठन हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है आपके लिए ये रहा सवाल, Narges Mohammadi won the 2023 Nobel Peace Prize, she belongs to which country? देखिए नरगिस मोहम्मदी ने जो है 2023 का नोबेल शांति पुरस्कार जीता है, वह किस देश से संबंधित है? पाकिस्तान, ईरान, यूएई और इजराइल। कहाँ की है वो? ईरान। ईरान जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, वो ईरान को बिलोंग करती है। किसको बिलोंग करती है? ईरान को। ईरान की राजधानी क्या है? तेहरान है। ठीक है, तो थोड़ा डिटेल में बात करते हैं तो नोबेल पीस प्राइज 2023 का जो दिया गया है वो नरगिस मोहम्मदी को दिया गया है for her fight against the oppression of the women in Iran and her जो है fight to promote human right and freedom for all. ठीक है, जो महिलाओं को दोस्तों दबाया जा रहा था उसको जो है उसका विरुद्ध करने के लिए जो है इनको नोबेल पीस प्राइज दिया गया है 2023 का। नाम है नरगिस मोहम्मदी। किस देश को बिलोंग करती है? ईरान को बिलोंग करती है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। अगला जो है, Who has been appointed as brand ambassador of Jio Mart? ठीक है, जियो मार्ट का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? रोहित शर्मा को, अजय जडेजा को, महेंद्र सिंह धोनी और विराट कोहली को। महेंद्र सिंह धोनी, महेंद्र सिंह धोनी, तो जो लोग महेंद्र सिंह धोनी कह रहे हैं कैप्टन कूल, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो महेंद्र सिंह धोनी को जियो मार्ट का जो है ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। ठीक है, चलिए डिटेल बात करते हैं तो आप देख सकते हो जियो मार्ट ने ब्रांड एम्बेसडर चुना है किसको? महेंद्र सिंह धोनी को। तो आप यहाँ पे देख पाएंगे ब्रांड एम्बेसडर जियो मार्ट। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। और आपको याद होगा कैप्टन कूल ने जो है 2011 इनके जो है कप्तानी में 2011 का भारत ने वर्ल्ड कप जीता था। ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और चेन्नई सुपर किंग के भी दोस्तों ये कैप्टन है आईपीएल में अगर हम बात करें, और चेन्नई सुपर किंग ने भी जो है अब तक दोस्तों 5 बार आईपीएल जीत लिया है। ठीक है, 5 टाइम जीत चुका है। आगे बात करते हैं अगला जो है question, after how many year India got medal in men's single badminton at the Asian game. देखिए एशियाई खेलों में पुरुष एकल बैडमिंटन में भारत को कितने वर्ष बाद जो है पदक मिला है? 43, 41, 45 और 42।
इकतालीस इकतालीस कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा 41 ईयर, इकतालीस वर्ष जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, इकतालीस साल के बाद। थोड़ा डिटेल में जाएंगे तो India at the rate Asian Game 2022 badminton man single H S Prannoy जो है उन्होंने क्या जीता है? ब्रॉन्ज मेडल जीता है और ये भारत ने इकतालीस साल के बाद जीता है, ये याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे अगले सवाल पे। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Who will host international research conference? अंतरराष्ट्रीय अनुसंधान सम्मेलन की मेजबानी कौन करेगा? Ministry of Food and Public Distribution, Indian Council of Agriculture Research, Ministry of Agriculture and Farmer Welfare या मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स, कौन करेगा? बी ऑप्शन, बी ऑप्शन कह रहे हैं, तो जो लोग बी ऑप्शन कह रहे हैं ICAR, Indian Council of Agriculture Research जिसको हम लोग कहते हैं, ठीक है। चलिए डिटेल में बात करते हैं तो राष्ट्रपति मुर्मू जो है 9 से 12 अक्टूबर तक जो है नई दिल्ली में आयोजित होने वाले just and resilient agri food system पर अंतर्राष्ट्रीय अनुसंधान सम्मेलन का उद्घाटन करेंगी, ठीक है। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद और अंतर्राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान जो है लिंग मंच पर सलाहकार समूह इस सम्मेलन की मेजबानी करने जा रहे हैं। इसका शीर्षक जो है, इस बार का जो शीर्षक है, ठीक है, टाइटल क्या है? अनुसंधान से प्रभावक तक उचित और लचीली कृषि खाद्य प्रणालियों की ओर, ठीक है। टुवर्ड, देखिए, towards just and resilient agri food system, इसका जो है इस बार का टाइटल है, ठीक है। From research to impact towards just and resilient agri food system. चलिए आगे बात करते हैं अगला जो है सवाल, which of the following is not a true statement about India's performance at the 2022 Asian Game? कह रहे हैं 2022 एशियाई खेलों में भारत के प्रदर्शन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, ठीक है, नहीं है, इस ये याद रखिएगा। कह रहे हैं India won its best ever medal haul at the Asian Game, ठीक है। कह रहे हैं कि भारत ने एशियाई खेलों में अपना अब तक का सर्वश्रेष्ठ पदक जीता है। Jyothi Surekha won the gold in the women's compound archery for India at the 2022 Asian Game. कह रहे हैं ज्योति सुरेखा जो है उन्होंने 2022 एशियाई खेलों में भारत के लिए महिला कंपाउंड तीरंदाजी में स्वर्ण पदक जीता है। India wins gold medal in kabaddi and reach the 100 medal mark at the 2022 Asian Game. कह रहे थे कि भारत ने जो है कबड्डी में स्वर्ण पदक जीता और 2022 एशियाई खेलों में 100 पदक जो है के आंकड़े के पर पहुंच गए। या ऑल ऑफ the above, क्या होगा करेक्ट आंसर? ऑल मतलब सारे गलत हैं ये आप कहना चाह रहे हो, या लोग जो कह रहे हैं बी ऑप्शन, बी ऑप्शन, उनका यहाँ पे भाई क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर, सॉरी यहाँ पे गलत हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा। चलिए डिटेल में बात करते हैं। तो देखिए एशिया, यहाँ पे एशिया खेल की अगर हम बात करते हैं तो भारत ने कितने पदक जीते हैं? 107 जीते हैं, टोटल 107, ठीक है, जिसमें से 28 गोल्ड है, सिल्वर 38 जो है 38 है और ब्रॉन्ज जो है 41 है। अब देखिए हमने बात की थी ज्योति सुरेखा, इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है, ठीक है, आर्चरी वुमेन्स कंपाउंड में, ठीक है। अगर आप यहाँ पे देखोगे ज्योति सुरेखा कौन सा Asian game performance about not true statement about, ठीक है। Jyothi Surekha won the gold in women's compound archery for India, तो इन्होंने वुमेन्स कंपाउंड में गोल्ड मेडल जीता हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर होना चाहिए था कि कौन से सारे स्टेटमेंट सही है, शायद ना नॉट ट्रू नहीं होना चाहिए था, अ ट्रू स्टेटमेंट होना चाहिए था, तो यहाँ पे ये होना चाहिए। चलिए उसके बाद बात करते हैं वुमेन्स कबड्डी टीम जो है उन्होंने गोल्ड जीता, तो I guess यहाँ पे होना चाहिए था सारे ट्रू कौन से हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे देखिए ज्योति सुरेखा ने गोल्ड मेडल जीता हुआ है तो ये ट्रू हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद बात करते हैं वुमेन्स कबड्डी टीम जो है इन्होंने गोल्ड जीता है, ठीक है। उसके अलावा मेंस कबड्डी टीम ने भी जो है गोल्ड जीता है इस बार, याद रखिएगा एशियन गेम में। कबड्डी टीम में कितने प्लेयर होते हैं, कई बार ये सवाल बनता है, किसमें, कबड्डी टीम में कितने प्लेयर होते हैं ये पूछ लिया जाता है, तो सात खिलाड़ी खेलते हैं, कितने, सेवन प्लेयर खेलते हैं, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं Miura one rocket launch by which country. देखिए म्यूरा एक रॉकेट जो है किस देश द्वारा लॉन्च किया गया है, चाइना, जापान, स्पेन और ब्राजील। यहां पे जल्दी से बताएंगे। और दोस्तों जिन्होंने अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया फटाफट से लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। तो यहाँ पे स्पेन, स्पेन कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा स्पेन। स्पेन की कैपिटल क्या है, मैड्रिड है। क्या है, स्पेन की कैपिटल मैड्रिड है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आप देख पाओगे Spain company PLD space launches Miura one. तो देखिए रॉकेट का नाम क्या है, Miura one rocket marking Europe's first fully private rocket launch, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला जो है question, recently Rajasthan CM announces three new district, now Rajasthan has how many district. कह रहे हाल ही में राजस्थान के जो मुख्यमंत्री है उन्होंने तीन नए जो है जिलों की घोषणा की है। अब राजस्थान में कितने जिले हैं, उनसठ, चौवन, तिरपन और अंठावन। तो जो लोग राजस्थान से बिलोंग करते हैं और राजस्थान सरकारी जो है नौकरियों की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए इस उनके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है ये क्वेश्चन। तो आपको याद रखिएगा पहले पचास थे, अब तीन और बन गए हैं, तो अब हो जाएंगे तिरपन। कितने हो जाएंगे, तिरपन हो जाएंगे, ये याद रखेंगे, ठीक है। चलिए तो अब देखिए कौन कौन से नए जिले हैं। तो देखिए तीन नए जिले बनाए गए हैं जो कि अनाउंस किया गया है राजस्थान के मुख्यमंत्री द्वारा। एक तो मालपुरा है, एक है सुजानगढ़ और एक है यहाँ पे कच्छमन या फिर कुचामन कहेंगे, ठीक है। तो मालपुरा, सुजानगढ़ और कच्छमन यहाँ पे हो जाएगा, तीन डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। अगला जो है आप थोड़ा सा डिटेल में आपको दिया गया है, तो आप यहाँ पे देख पाओगे कि कैटेगरी बताई गई है डिस्ट्रिक्ट की, कौन से लोकेशन की, राजस्थान की, कितने नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट हो गए, तो तिरपन हो गए हैं, यही हमसे पूछा गया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। अगला जो है आपके लिए क्वेश्चन ये रहा है स्क्रीन पर, Which team has won the gold medal in men's category at Asian Game 2023? एशियाई खेल 2023 में पुरुष वर्ग में किस टीम ने स्वर्ण पदक जीता है? इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल और श्रीलंका। किसने जीता है?
इंडिया, इंडिया कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे India is the correct answer. क्या हो जाएगा? इंडिया करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए यहाँ पे अगर हम बात करते हैं मेंस क्रिकेट टीम ने जो है भारत ने जीत लिया है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। क्या जीता है? स्वर्ण पदक, गोल्ड मेडल जीता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल, which state CM has announce to conduct caste census after Bihar? देखिए बिहार के बाद किस राज्य के मुख्यमंत्री ने जाति जनगणना कराने की घोषणा की है? पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़। यहाँ पे कह सर होना चाहिए राजस्थान, राजस्थान, तो जो लोग कह रहे हैं राजस्थान उनका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो क्या हो जाएगा? राजस्थान के जो है मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने यह अनाउंस किया था कि यहाँ पर अब क्या होगा, कास्ट सेंसस होगा, ठीक है। और इससे पहले जो कौन सा राज्य कर चुका है ऐसा, बिहार कर चुका है। बिहार के बाद अब ऐसा करने वाला राजस्थान बन गया है। तो देखिए Rajasthan will conduct caste survey like Bihar, ऐसा सीएम गहलोत जी, अशोक गहलोत जी ने बताया था, ठीक है। अगला जो है सवाल, Which movie has won best action film at Cannes World Film Festival? Cannes जो है वर्ल्ड फिल्म फेस्टिवल में किस फिल्म ने जो है सर्वश्रेष्ठ एक्शन फिल्म का पुरस्कार जीता है? Blue Beetle, Meg two, the Trench, the Survivor और ग्रैंड टूरिस्मो। सर्वाइवर, सर्वाइवर जो लोग कह रहे हैं उनका क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, the Survivor is the correct answer. Detail में चलते हैं तो आप देख पाओगे सर्वाइवर को चुना गया है यहाँ पर बेस्ट एक्शन फिल्म, और वो कहाँ पे ये अनाउंस हुआ था? कैनेस वर्ल्ड फिल्म फेस्टिवल, ठीक है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला जो है आपके लिए क्वेश्चन ये रहा, who have became the first ever Indian badminton doubles player to win the Asian Game gold medal? कह रहे हैं एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय बैडमिंटन युगल जोड़ी कौन बनी है? Satwik Sairaj Rankireddy and Chirag Shetty, Leander Andreina Paes and Mahesh Bhupathi, Lakshya Sen and Srikanth Kidambi, और इनमें से कोई भी नहीं। ए ऑप्शन, ए ऑप्शन कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा A option Satwik Sairaj Rankireddy and Chirag Shetty, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, तो यहाँ पे दिया गया है मेंस बैडमिंटन डबल्स में जो है सात्विक और चिराग शेट्टी की जो है जोड़ी ने गोल्ड मेडल जीता हुआ है, ठीक है। ओ हो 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 दोस्तों, यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हम लोगों ने क्या किया है, इंपॉर्टेंट डे से शुरुआत किया था, फिर प्रीवियस डे पे जो मैंने आपको एक क्वेश्चन होमवर्क दिया था उसका आंसर किया है, प्रीवियस डे के क्वेश्चंस का रिवीजन किया है, top five news of the day, important headline, headline के ऊपर क्विजेस किए हैं विद ऑल एक्सप्लेनेशन, और कुछ स्टैटिक फैक्ट्स के साथ यहाँ पर हमने इसको कंप्लीट किया है। और आज का होमवर्क आपके सामने ये रहा कि बैकाल फोर्ट, कौन सा Bekal fort located in which district of Kerala, ठीक है, बेकाल किला जो है केरल के किस जिले में स्थित है ये आपको बताना है, ठीक है। और इस क्लास की पीडीएफ कहां पर मिलेगी? टेलीग्राम पे। टेलीग्राम पे कैसे मिलेगी? तो टेलीग्राम पे आप क्या कर सकते हो, simply at the rate Gaurav sir testbook आप सर्च कर सकते हो, और वहां पे जाओगे जैसे ही टेलीग्राम पे, और वहां पे एक ग्रुप मिलेगा उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। वहां पे यूट्यूब सेशन के अपडेट्स मिलते हैं, पीडीएफ मिलते हैं, डिस्कशंस होते हैं, इंटरेक्शन होता है, तो आप वहां पर इंटरेक्ट कर सकते हो। मैं आपके साथ यहाँ पे लिंक शेयर कर देता हूं, ठीक है, टेलीग्राम ग्रुप का, जिससे आप लोग क्या कर सकते हैं, जुड़ सकते हैं और वहां से पीडीएफ कलेक्ट कर पाएंगे। और ये लिंक आपको जो है मिल जाएगी कहाँ पे, कमेंट बॉक्स में भी और जो है डिस्क्रिप्शन में भी। अब चलिए देखते हैं किस प्रकार से आप लोग जो है चेक कर सकते हैं प्लेलिस्ट। तो प्लेलिस्ट के लिए आपको सिंपली क्या करना है, चले जाना है यूट्यूब पे, ठीक है। कहाँ जाना है, यूट्यूब पे जाना है। और यूट्यूब पे जाने के बाद super coaching SSC and railway by testbook पे चले जाएंगे, ठीक है। तो चलिए चलते हैं super coaching SSC railway by testbook पे। वहां पे जाने के बाद जैसे स्क्रॉल डाउन आप करोगे ना, आपको देखिए सबसे पहले यहाँ पर क्या मिल जाएगा, डेली करंट अफेयर का जो है एक प्लेलिस्ट मिल जाएगा। अभी हम लोगों ने एसएससी स्टीनो के लिए जो है यहाँ पे करंट अफेयर भी किया था, तो अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज जाके देख लीजिए। वहां पर हम लोगों ने दोस्तों दिसंबर, नवंबर दिसंबर से लेके अब तक के सारे करंट अफेयर जो है कंप्लीट किए हैं। तो ऑलरेडी जो है ये हम लोगों ने सैटरडे किया था और चौदह हजार लोगों ने इसको ऑलरेडी देख लिया है, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं बाकी क्लासेस की प्लेलिस्ट आपको यहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है, तो आप इसको भी जाके चेक कर पाएंगे। चलिए देखते हैं, और देखिए डेली क्लास होती है तो आप जाके यहाँ पे देख सकते हैं सारी क्लासेस को। तो लास्ट क्लास में चलते हैं और देखते हैं किन किन लोगों ने होमवर्क किया है, ठीक है। सबसे पहले तो यहाँ पे जाएंगे और जिन्होंने लाइक नहीं किया है फटाफट से एक बार लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, ठीक है, अपने दोस्तों के साथ। आंसर जो है सबसे पहले यहाँ पर दिख रहा है आर्टिस्ट आरटी का, और इन्होंने कहा है good morning sir, thank you so much for the wonderful session, welcome. यहाँ पे आर्टिस्ट आरटी, इन्होंने बताया था कि the directorate of revenue intelligence, ठीक है, बिल्कुल करेक्ट है, दिस ऑपरेशन कंडक्टेड नाइन है, बहुत ही बढ़िया। इन्होंने देखिए सात लाइक भी मिले हैं, जिनका आंसर अच्छा होता है तो प्लीज लाइक जरूर किया करिए, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर आशीर्वाद मोहंती जी ने आंसर किया है डायरेक्टरेट डीआरआई, ठीक है। फिर यहाँ पे ज्योति जी ने आंसर किया है डीआरआई, फीफा वर्ल्ड कप 2018 रशिया में हुआ था, eliminated in the quarter final in the final, ठीक है, बहुत बढ़िया। फिर उसके बाद यहाँ पे साधना जी ने आंसर किया है, बहुत बढ़िया साधना जी। आ, अमित जी ने आंसर किया है, अमित जी बहुत बढ़िया। आर के कपूर, then Aritri Maiti जी ने आंसर किया है डीआरआई, ठीक है, thank you so much sir, DRI, okay. Vaishnavi ji ने करेक्ट आंसर दिया है। फिर यहाँ पे मित यादव जी ने आंसर किया है, जस्सी जी ने आंसर किया है, उमिदो thank you, okay welcome उमिदो। फिर उसके बाद यहाँ पर तोरशा जी ने आंसर किया है डीआरआई, ओके। मधुस्मिता जी ने आंसर किया है यूजर ने, ठीक है sir, good morning, good morning Alok. फिर उसके बाद सात अक्टूबर का वीडियो नहीं मिला, सात अक्टूबर का वीडियो यहीं पे अवेलेबल होगा, ठीक है। और सात अक्टूबर को आई गेस सैटरडे था, सैटरडे को हम लोगों ने क्या किया है, हम लोगों ने वहाँ पे स्पेशल करंट अफेयर किया था बारह महीने का, ठीक है, तो उसको जाके चेक कर सकते हैं। फिर यहाँ पे रोहित जी ने आंसर किया है, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे अगर हम बात करते हैं, जो लोग पूछते हैं कि भाई कोर्स कैसे अवेल कर सकते हो, तो कोर्स अवेल करने के लिए सिंपल है, आप यहाँ पे क्या करिए, डिस्क्रिप्शन ओपन करिए, SSC SuperCoaching का लिंक मिलेगा, उसको क्लिक करिएगा, आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा जहां पर आपको सारी डिटेल्स वगैरह मिलती है, ठीक है। आप SSC SuperCoaching पे क्लिक करिए, जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो, स्टेट एग्जाम, गवर्नमेंट, State government, engineering, teaching, AE JE, SSC, central government. हम एसएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं फॉर एग्जांपल, तो एसएससी में चले जाइए। मल्टीपल एसएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए देखिए एसएससी सुपर पैक है, जहां पर आपको मॉक टेस्ट मिलते हैं प्रैक्टिस के लिए, रिवीजन के लिए जो है स्टडी नोट्स मिलते हैं, डाउट क्लियरेंस के लिए लाइव क्लास मिलते हैं, अपने जो है बेसिक फाउंडेशन को स्ट्रॉन्ग करने के लिए आपको फाउंडेशन बैच मिलता है जो कि बेसिक टू एडवांस आपको प्रिपरेशन कराता है। और जो है यहाँ पर आपको मिलता है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन प्रो के लिए, ठीक है, पास प्रो आपको यहाँ मिलता है जिससे आप लोग अपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगा सकते हैं, लाइव मॉक टेस्ट लगा सकते हैं और जो है बुक्स भी अवेल कर सकते हैं यहाँ से। और अगर आप किसी इंडिविजुअल एग्जाम को टारगेट कर रहे हो तो आप इंडिविजुअल एग्जाम्स के कोर्सेज हैं, आप उसको भी अवेल कर सकते हो। जैसे अब दिल्ली पुलिस का एग्जाम है, ठीक है, तो दिल्ली पुलिस की आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो दिल्ली पुलिस पे क्लिक कर देंगे, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल। अब यहाँ पे कौन कौन से टीचर्स पढ़ा रहे हैं आप वो जाके चेक कर सकते हो, ठीक है, सुपर टीचर्स कौन कौन है वहाँ पर, ठीक है, फिर वहाँ पर आ, डेमो क्लासेस कौन कौन सी हैं, लाइव सीरीज कौन सी है, टेस्ट सीरीज, स्टडी नोट्स कौन कौन से हैं, ठीक है, और प्राइसिंग चेक कर सकते हो। सिक्स नाइन नाइन का सिक्स मंथ का है, थ्री नाइन नाइन का थ्री मंथ का है। आप इस पे अप्लाई करेंगे कूपन कोड, कोई सा भी कोर्स अवेल कर रहे हैं, मैक्सिमम कूपन कोड के लिए आप ये कोड यूज कर सकते हो, Gaurav M, G A U U R A V M, Gaurav M जैसी आप इस्तेमाल करोगे आपको यहाँ पे डिस्काउंट मिल जाएगा और आप प्रिपरेशन कर पाओगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इस जो है सेशन को यहीं पे करते हैं समाप्त। सेशन अच्छा लगा है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से कर लीजिए और बेल आइकन बटन को दबा लीजिए जिससे सारे नोटिफिकेशन आपको अप टू डेट मिले और कोई भी क्लास आपकी छूटे ना। तो मिलते हैं अगले सेशन में एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ। तो जुड़ना मत भूलेगा मेरे साथ अगले सेशन में। तब तक के लिए रखिएगा आप अपना ख्याल और अपनों का ख्याल और पढ़ाई करते रहेगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।